काफ़ी समय से एक फिल्म की चर्चा ज़ोरों शोरों पर है और ये है गुलशन कुमार की मुगल बायोपिक, जो कि टी सीरीज़ का बहुत बड़ा महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है। पहले इस फिल्म में Akshay Kumar थे, लेकिन फिर अक्षय ने अपनी दिलचस्पी थोड़ी सी कम कर दी। इसके बाद खबर आई कि अक्षय की मुगल बायोपिक छोड़ने के बाद भूषण कुमार ने कहा कि मैं फिल्म के लिए बड़ा स्टार लेकर आऊँगा, शायद अक्षय से भी बड़ा। तो सनसनी तो फैलनी ही थी। और अब अक्षय से बड़े तो दो ही स्टार है इस देश में, Aamir Khan और Salman Khan. हालांकि भूषण ने साफ किया था कि उनकी बातों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। बहरहाल बात आकर टिकी दोनों खान्स पर। पहले खबरें ये आई थी कि Aamir Khan भूषण कुमार के साथ मिलकर मुगल बायोपिक को प्रोड्यूस करेंगे, लेकिन फिर इन खबरों का खंडन कर दिया गया। अब ताज़ा अफवाहों की माने तो फिल्म का हीरो फाइनल हो चुका है और फिल्म के हीरो का नाम है Aamir Khan. दरअसल अक्षय की रिजेक्ट करने के बाद आमिर को फिल्म की स्क्रिप्ट के साथ अप्रोच किया गया था और आमिर ने इसमें काफ़ी बदलाव मांगे थे। वो सारे बदलाव कर दिए गए हैं और आमिर ये फिल्म करने को अब तैयार हो चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ काफ़ी दिन पहले खबर आई थी कि टी सीरीज़ ने किसी बहुत बड़े स्टार को साइन कर लिया है और जल्द ही उसकी घोषणा की जाएगी। अब सबको ये घोषणा Salman Khan और मुगल बायोपिक के नाम की लग रही थी। ऐसे में देखना ये होगा कि आखिरकार मुगल बायोपिक का ऐलान किसके साथ होता है, Salman Khan या Aamir Khan. और इतने तनाव के बाद भूषण कुमार ने एक बार को तो ये भी सोचा था कि वो ajay devgn को इस फिल्म में ले ले। भूषण कुमार जानते हैं कि Akshay Kumar कितने बड़े मेगा स्टार है और अगर उनके लेवल को कोई मैच कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ ajay devgn है। ऐसे में उन्होंने बीच में एक बार ajay devgn के नाम पर भी विचार किया था। खैर, अब आखिरकार देखना ये है कि भूषण कुमार मुगल में कौन से बड़े स्टार को लेते हैं, Aamir Khan, Salman Khan या ajay devgn. तो दोस्तों, आपकी इस बारे में क्या राय है? कौन से सुपरस्टार को ये फिल्म करनी चाहिए? आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बॉलीवुड से जुड़ी और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड जंक्शन।